नमस्ते, इस कहानी में प्रेस्कॉट अकादमी एक सरकार द्वारा चलाए जाने वाली गुप्त संस्था है। वो संस्था जो छोटी लड़कियों को हत्यारा बनने के लिए प्रशिक्षित करती है। इस संस्था के लीडर हॉडमैन उन्हें जीवन के बारे में सब कुछ सिखाने के लिए 10 महीने की उम्र में ही ले आता है। बाहरी मीडिया को इसके बारे में नहीं पता चलता कि प्रेस्कॉट अकादमी की छोटी लड़कियों को हत्या मशीन बनने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है। वे तीन साल की उम्र में अपने से लंबी बंदूकों से गोली चलाना सीख जाते हैं। जब वे पाँच वर्ष के हो जाएंगे तो उन्हें गाड़ी चलाना सिखाया जाता है और एक साल तक वे कुशलता से हाई स्पीड कार का पीछा करने में सक्षम हो सकते हैं। हर दिन वे विभिन्न प्रकार के युद्ध कौशल का अभ्यास करते हैं, इसलिए जब वे किशोरों में बदल जाते हैं, उनका उपयोग बिना किसी संदेह के कई खतरनाक अभियानों के लिए किया जा सकता है। हॉडमैन को उन सब से कोई लगाव नहीं होता। वो सब लड़कियां अनाथ हैं और उन्हें कभी भी एक दूसरे के साथ बात करने की अनुमति नहीं होती, न ही उन्हें कोई नाम दिया गया है और एजेंट को सिर्फ नंबर के रूप में जाना जाता है। और यहाँ की सबसे सर्वश्रेष्ठ छात्र का नंबर 83 है। 83 वो एक हत्यारे की तरह गोली मारती है जिसके लिए उसे प्रशिक्षित किया गया है और सबसे अच्छे से लड़ती है, लेकिन उसे यहाँ के नियम उसके लिए कभी समझ में नहीं आया। एक दिन एक खिलौने को पेन से छेदने का काम दिया गया, जबकि अन्य लड़कियां जैसा कहा गया था वैसा ही करती हैं, लेकिन 83 खिलौने को अपने सीने से लगा लेती है। ये देखकर हार्डमैन गुस्से से खिलौने का सिर फाड़ देता है। अब जैसे जैसे समय निकलता है, वो युद्ध कौशल के साथ एक किशोरी के रूप में विकसित होती है। उसका सबसे बड़ा प्रतिस्पर्धी नंबर चौरासी है, जो हमेशा हर चीज में दूसरे नंबर पर रही है। वो 83 से नफरत करती है। 83 को उसके सभी सहपाठियों से पहले खतरनाक मिशन पर भेजा जाएगा। हमेशा की तरह 84 इससे खुश नहीं है, लेकिन उसके पास विरोध करने का कोई अधिकार नहीं है। 83 कई मिशनों पर जाती है और कभी भी उस पर एजेंट होने का संदेह नहीं किया गया। वो अपने सभी काम आसानी से पूरा कर लेती है। हालांकि वो अब भी उस सामान्य किशोर जीवन की चाहत रखती है जो उसे कभी नहीं मिला। अपने एक मिशन में वो एक लक्ष्य की जासूसी कर रही होती है, तभी उसे पता चलता है कि अगले दरवाजे पर एक पार्टी चल रही है। लोगों को नाचते और मौज मस्ती करते देख 83 को अपनी जिंदगी का एहसास होता है। उसने अपने बचपन का एक बड़ा हिस्सा खो दिया है और वह नहीं चाहती कि उसकी टीनेज लाइफ भी बेकार हो, इसलिए वह अपनी जिम्मेदारी से भागने का फैसला किया। लेकिन उससे पहले उसे ये जानना होगा कि एक सामान्य लड़की वास्तव में कैसी दिखती है। इसके लिए वह मीन जैसी फिल्में देखकर टीनेज हाई स्कूल जीवन के बारे में जानकारी इकट्ठा करना शुरू कर देती है। गर्ल्स, द प्रिंसेस डायरी और क्लूलेस। जब भी वह किसी मिशन पर बाहर होती है तो वह ऐसी ही बुक्स खरीदती है। एक दिन उसकी यही आदत उसे मुसीबत में डाल देती है। हार्डमैन उसे एक बुक पढ़ते हुए पाता है तो वह उसे होश में वापस आने का आदेश देता है, क्योंकि वो उसे एक महत्वपूर्ण मिशन के बारे में जानकारी दे रहा होता है। क्यों मिशन बहुत खतरनाक है। एक हथियार विक्रेता और माफिया की सबसे खतरनाक महिला विक्टोरिया एक शहर में स्थित थी।
आठ घंटे पहले। उसे दो दिन के अंदर जिंदा पकड़ना होगा, नहीं तो वह गायब हो जाएगी। दोबारा से 84 मिशन पर जाना चाहती है, लेकिन 83 को कार्य दिया गया है। तभी हमें तीन बंधकों के साथ विक्टोरिया को दिखाया जाता है। वो उनका अपमान करती है और उनकी आंखों की पट्टियां उतार देती है। अचानक महिला बंधक में से एक 83 होती है। पलक झपकते ही 83 ने विक्टोरिया पर हमला किया और उसके सभी गुर्गों पर कब्जा कर लिया। वो विक्टोरिया पर एक हुक बांधती है जो ऊपर जाता है। ऊपर उड़ रहे एक हवाई जहाज में उन्हें विमान तक खींच लिया जाता है, लेकिन विक्टोरिया के पास अभी भी उसकी बंदूक है। वो उसे उस पर तान देती है। 83 हॉर्नेस को काट देती है और नीचे नदी में गिर जाती है, जबकि विक्टोरिया को हवाई जहाज के अंदर खींच लिया जाता है। जब हॉडमैन ने 83 की अनुपस्थिति को नोटिस किया, वो उसकी कलाई से जुड़े एक उपकरण पर उससे संपर्क करने की कोशिश करता है। 83 पानी से बाहर निकलती है और उसकी बात सुनती है। हालांकि यह जानते हुए भी वो कोई जवाब नहीं देती, क्योंकि यह उसके लिए अपने पुराने जीवन से बचने का एकमात्र मौका है। वो अपनी घड़ी फेंक देती है और कभी ना जाने का फैसला करती है। हवाई जहाज में वापस हॉडमैन को बताया गया कि उन्हें कोई दृश्य नहीं मिल रहा है। वो उसे निष्क्रिय घोषित करता है और विक्टोरिया से पूछताछ जारी रखता है। 83 मेगन नाम से एक पूरी तरह से नई पहचान बनाती है। वो पढ़ने के लिए न्यूटन नाम के एक हाई स्कूल और एक वेबसाइट के माध्यम से रहने के लिए एक परिवार ढूंढती है। हवाई अड्डे पर परिवार उसे लेने आता है। इसमें माँ लासन, उनका बेटा पार्कर और उनकी जवान बेटी लिज होती है। मेगन के आने से लिज बहुत खुश नहीं है। उसे यह अजीब लगता है कि मेगन सवारी जैसी सामान्य चीजों को लेकर उत्साहित है। फिर भी अपनी माँ को खुश करने के लिए वह स्कूल के दौरान मेगन की मदद करने के लिए सहमत हो जाती है। स्कूल में अपने पहले दिन मेगन एक अजीब कपड़े पहनती है, जिससे हर कोई उसे घूरता रहता है। केवल कुछ ही मिनटों में गूच नाम का एक बदमाश उसे फ्रेश गर्ल कहता है और हर कोई हंसता है। इसलिए लिज उसे पहनने के लिए कम पैटर्न वाले कपड़े देती है। सुबह की सभा के दौरान वो एक विदेशी छात्र के रूप में सबके सामने बात करने जाती है। मंच पर जाने से पहले उसकी मुलाकात रोजर नाम के एक स्टूडेंट से होती है, जो स्कूल के बैंड के लिए ए वी का प्रबंधन करता है। मेगन उसे मूर्ख समझती है और खुद को पूरे स्कूल से परिचित कराती है, लेकिन वे सब उसका मजाक उड़ाते हैं और उसका नाम पुकारते हुए वे उससे कनाडा वापस जाने के लिए कहने लगे, जहां से वह आई थी। जब शोर तेज हो जाता है तो स्कूल के बैंड लीडर कैश एक गीत के साथ भीड़ को रोकता है। वो स्कूल में सबसे लोकप्रिय लड़का है और कई लोग उसे पसंद करते हैं। मेगन भी तुरंत आकर्षित हो जाती है। लंच ब्रेक के दौरान कुछ चीयरलीडर्स ने उसे अपने साथ खाने के लिए बुलाया, लेकिन उसने मना कर दिया।
जीव विज्ञान कक्षा में वो फिर रोजर से मिलती है और उससे दोस्ती करती है। ऐसा लगता है कि वो उसकी ओर आकर्षित है, लेकिन मेगन का फोकस कैश पर है। अगले दिन उसे कैश के लैब पार्टनर के रूप में नियुक्त की गई। हालांकि अन्य लड़कियां उसे अपने लिए दूसरा साथी चुनने के लिए कहती है। क्लास के बाद लड़कियां मेगन को बताती हैं कि कैश को स्कूल मस्कॉट खेलने वाली लड़कियां पसंद हैं और मेगन उनकी बातों में आकर स्कूल का शुभंकर बनने के लिए ऑडिशन देने जाती हैं। उसे तुरंत चुन लिया गया और अगले गेम के लिए अभ्यास के लिए बुलाया गया। अभ्यास के दौरान एक समूह नकाबपोश लोग उसकी ओर दौड़ते हैं और उसका अपहरण करने की कोशिश करते हैं। मेगन उन पर आसानी से काबू पाने के लिए अपने फाइटिंग स्किल का उपयोग करती है। उसने सोचा था कि नकाबपोश लोग एजेंट थे जो हॉर्डमैन द्वारा भेजा गया है, लेकिन ये पता चला कि वे दूसरे कॉलेज के लोग हैं जो डराने की कोशिश कर रहे थे। जब तक उसे इस बात का एहसास होता है, हर कोई उसका video बना रहा होता है। वे सोशल मीडिया पर video अपलोड करते हैं, जिससे मेगन काफी परेशान हो जाती है। वहीं प्रेस्कॉट के बेस में विक्टोरिया को हार्डमैन द्वारा पकड़कर पूछताछ की जा रही है। वो ये भी जानती है कि युवा लड़कियों से उनका बचपन चुराने का उसका तरीका गलत है, लेकिन वो आदमी इस बात पर जोर देता है कि वो इसे एक अच्छे उद्देश्य के लिए कर रहा है। विक्टोरिया भी नंबर 84 में विशेष रुचि दिखाती है और भागने के लिए उसका उपयोग करने की योजना बना रही होती है। वे जल्द ही मेगन के वायरल video के बारे में पता लगा लेते हैं और मान लेते हैं कि वो अब एक प्रतिद्वंद्वी समूह के लिए काम कर रही है। अगले दिन स्कूल में हर कोई मेगन के फाइटिंग स्किल के बारे में बात कर रहा है। वो मुड़कर देखती है कि वह रातों रात लोकप्रिय लड़कियों में से एक बन गई है और उसका दिन और भी अच्छा हो जाता है जब कैश उसे अपने बैंड में बुलाता है। स्कूल के बाद जब वो वहाँ पहुँचती है तो वो रोजर से मिलती है और इंतजार करते हुए उससे बात करती है। रोजर को मेगन काफी पसंद होती है, लेकिन मेगन खुश होती है कि कैश उसे पसंद करता है। वो कैश के साथ बात करने व्यस्त हो जाती है। बाद में उसे एक हाई स्कूल पार्टी में आमंत्रित किया गया। मेगन बेहद खुश होती है क्योंकि उसने केवल इसके बारे में फिल्मों में देखा था। उस दिन घर लौटते समय प्रेस्कॉट के लोगों ने उसका अपहरण कर लिया। हार्डमैन को अभी भी लगता है कि वो एक दूसरी एजेंसी के लिए काम कर रही है। जब वो उससे कहती है कि वो एक सामान्य जीवन जीना चाहती है, वो उसे एक सच्ची दवा का इंजेक्शन देता है और उसे पता चला कि वो सही में सच कह रही है। हॉर्डमैन को लगता है कि वो उसके जीवन का मालिक है। वो उसे दो दिनों में बेस पर लौटने का आदेश देता है। उसके लोगों ने उसे घर के सामने बरामदे में फेंक दिया। जब मेगन अगली बार रोजर से मिलती है तो वह उसे गूच की पार्टी में आमंत्रित करती है, लेकिन उसके पिता पार्टियों के प्रति सख्त होने के कारण वह जाने से इनकार कर देता है। अगर वह वहाँ होता तो मेगन को बेहतर महसूस होता, क्योंकि वह उसका स्कूल में एकमात्र दोस्त होता है। उस रात पार्टी में मेगन लिज के साथ पार्टी में आती है, क्योंकि लिज को उसकी माँ साथ देने के लिए कहती है। तभी मेगन को आश्चर्य हुआ 84 को पार्टी में देखकर, जिसने अपना नाम हीदर रख लिया है।
मेगन को लगता है कि हार्डमैन ने हेदर को उस पर नजर रखने के लिए भेजा है, लेकिन हेदर उसे कुछ नहीं बताती। रोजर भी मेगन की तलाश में पार्टी में आता है, लेकिन उसे देखकर निराश हो जाता है क्योंकि वो कैश को किस कर रही थी। अगली सुबह मेगन स्कूल बस में चढ़ती है और देखती है कि हार्डमैन ड्राइवर के वेश में है। वो उसे चेतावनी देता है कि विक्टोरिया प्रेस्कॉट से भाग गई है और उससे बदला लेने की योजना बना रही है। वो उसे प्रेस्कॉट लौटने को कहता है, लेकिन मेगन मना कर देती है। बाद में हम उसे और लिज को गाड़ी चलाते हुए देखते हैं। जब एक नकाबपोश हत्यारे ने उनका पीछा किया, तब कार का पीछा करते समय मेगन लिज को सच्चाई बताती है उसके पिछले जीवन के बारे में। तभी वे हत्यारे की कार के साथ एक कबाड़खाने में क्रैश हो गए। हत्यारा खो गया, लेकिन मेगन ने उसके इत्र की खुशबू से उसे हेदर के रूप में पहचान लिया। दुर्घटना के बाद लिज अस्पताल में है। मेगन अधिक लोगों के आने से पहले निकलना चाहती है क्योंकि उसकी वजह से ये सब हुआ, लेकिन लिज सोचती है कि मेगन को परिवार को छोड़ने की कोशिश करना और भी बुरा होगा। उस दिन के बाद से उनके बीच अच्छी बनती है। मेगन एक एजेंट के रूप में लिज को अपने जीवन के बारे में सब कुछ बताती है। अब वे एक साथ घर वापसी के लिए पोशाकें खरीदते हैं और एक दूसरे को पार्टी के लिए तैयार करते हैं। लिज गूच के साथ बाहर जाती है। इस दौरान कैश और मेगन एक साथ चलते हैं। मेगन ने सोचा था कि रात खास होगी, लेकिन कैश ने शायद ही उससे बात करनी चाहिए। उसके साथ कुछ समय बिताने के बाद उसे एहसास होता है कि वह सिर्फ फेमस होने के लिए खुद को कूल दिखाता है। वो उसे छोड़ देती है और रोजर के पास जाती है और उससे डांस करने के लिए कहती है, लेकिन उसने मना कर दिया क्योंकि हेदर उसके साथ डेट पर जाने वाली थी। तभी इस बात पर दोनों बहस करने लगती हैं कि उसकी डेट पर कौन जाएगा। दोनों झगड़ने लगते हैं, सभी सजावट को नष्ट कर देते हैं। अंत में वे रसोई में पहुंचते हैं जहां हेदर मेगन को चाकू मारने वाली है। लिज चुपके से हेदर के पास आती है और उसे चाकू मार देती है। फिर मेगन हेदर के सिर पर वार करती है और उसे बाहर कर देती है। इसके बाद लड़कियां ये देखने के लिए घर वापस भागती हैं कि विक्टोरिया उसके लोगों को नुकसान न पहुंचाए। अब तक लासन और पाका को विक्टोरिया ने बंधक बना लिया होता है। जब तक वे लिज को पकड़ नहीं लेते, मेगन उनसे कुशलतापूर्वक लड़ती है। वो अब लड़ना बंद कर देती है, लेकिन उसे अभी भी उम्मीद है कि हार्डमैन उसे बचाने आएगा। विक्टोरिया उसके इतने भोलेपन पर हंसती है और बताती है कि वो पहली प्रेस्कॉट लड़की थी। मेगन की तरह उसने भी प्रेस्कॉट से उसका बचपन छीनने के लिए उसे छोड़ दिया। वो मेगन को चुनौती देती है आमने सामने की लड़ाई में और उसे आसानी से हरा देती है। अचानक हॉडमैन वहां आता है मेगन की मदद करने और विक्टोरिया को पकड़ने के लिए। वे अंदर घुसता है और ट्रैंक्विलाइजर गन से विक्टोरिया को बेहोश कर देता है। मेगन ने हॉडमैन को मदद के लिए धन्यवाद देते हुए गले लगा लेती है। आखिरी में वो रोजर को उसके घर जाने के रास्ते पर रोकती है और उसे अपने साथ हेलीकॉप्टर की सवारी पर ले जाती है। इस तरह के और video के लिए subscribe करें हमारा चैनल और video पूरा देखने के लिए धन्यवाद।